ना कहीं अपने नाम को, अपने नाम को गौरवान्वित कर रहे हैं। ऐसे कुछ बच्चे हैं बेटा यहाँ पर बेटा डेली की भांति आपकी अगली फोटो, यानी अगली फोटो आपकी, अगली फोटो आपकी, ये कॉलम मैं हमेशा आपको बताता चला आ रहा हूँ, ठीक है। मेहनत के दम पर अगर मेहनत करोगे, सफलता करोगे तो यहाँ कल तुम्हारी भी फोटो आएगी, मैं भी, हमारी पूरी टीम आपको सम्मान देगी, ठीक है। चलिए आगे बात करें बेटा, जल्दी से कॉपी पेन उठाइए, नोट करिए भैया। पहला क्वेश्चन आज का, पहला क्वेश्चन हमारा स्क्रीन पर, पहला क्वेश्चन भैया, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा इसको पढ़ेंगे एक बार, जल्दी से पढ़े बच्चों इसको, और कोशिश करना तुक्का नहीं लगाना, ठीक है। क्वेश्चन में क्या करना है, तुक्का नहीं लगाना। फिजिक्स बेटा वो सब्जेक्ट है जिसको आप सीरीज वाली गारंटी है, रटना नहीं है फिजिक्स को। फिजिक्स को जैसा मैं पढ़ा रहा हूँ वैसा पढ़िए, ठीक है। जैसा मैं बता रहा हूँ उस रास्ते से चल के तो देखो भाइयों, ना मजा आए तो जो कहोगे वो कर दूंगा, ठीक है, लेकिन बस मस्ती से सुनते चलना, मेरी बातों को सुनना, फिजिक्स में मजा बहुत आएगा। चलिए पहला क्वेश्चन देखो बेटा, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि हाइड्रोजन बम, क्या कह रहा है क्वेश्चन, वो कह रहा है भैया कि हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है। अब देखो हाइड्रोजन बम क्या होता है, बम जानते हो, विस्फोटक। बम को क्या बोलते हैं, विस्फोटक। एक तो बम होते हैं जो घरों पे हम लोग लगाते हैं, दीपावली पे फोड़ते हैं ना, एक तो वो बम होते हैं, लेकिन बेटा वो छोटे रूप में होते हैं। हाइड्रोजन में एक बड़ा रूप है, अगर ये फटेगा तो क्या पता इसकी प्रभाव से क्या एक छोटे मोटे देश पूरे खत्म हो जाए, ठीक है। तो अब वो कह रहा है बेटा हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है, हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है। तो बच्चों यहां आप ध्यान रखना, आप, जो हाइड्रोजन बम है वो हमारा नाभिकीय संलयन पर आधारित है। किस पर आधारित है, नाभिकीय संलयन पर आधारित है। अब क्वेश्चन ये आता है कि नाभिकीय संलयन है क्या ये। Okay sir, I follow your rules always, बिल्कुल बेटा ओके। नाभिकीय संलयन क्या होता है, जरा इसके बारे में थोड़ी मैं चर्चा करूंगा, ठीक है। नाभिक जानते हो बेटा, न्यूक्लियस जिसको बोलते हैं, नाभिक होते हैं। संलयन का मतलब होता है मिलना, संलयन का मतलब क्या होता है, मिलना, यानी कि जब दो या दो से अधिक नाभिक आपस में मिल जाते हैं। देखो ये मैंने दो नाभिक लिए, दो न्यूक्लियस लिए, जब ये दोनों बेटा कंबाइन हो जाएंगे, कंबाइन होकर एक भारी नाभिक बना लेंगे, तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं क्या, नाभिकीय संलयन। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? ठीक, मतलब दो छोटे छोटे नाभिक हैं, आपस में मिल गए, बड़ा नाभिक बना लिया, क्या बन गया आपका बेटा, नाभिकीय संलयन, ठीक है। इसको फ्यूजन बोलते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन। अब आता है बेटा नाभिकीय विखंडन क्या होता है, ठीक है। मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, मैंने बार बार आपसे कहा है, मैं यहां पर क्वेश्चन के आंसर कराने नहीं आया हूं, मैं आपको क्वेश्चन के आंसर के साथ उसकी डिटेल साथ में जो ऑप्शन दिए उनका ही मतलब बताऊंगा, ताकि पेपर में अगर रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ रहे तो पेपर से बचना नहीं चाहिए, ठीक है। जब पेपर दे के बाहर निकलो तो मन में जुनून आना चाहिए कि हाँ ये पढ़ के आए थे, ये भले चाहे क्वेश्चन में नहीं आया लेकिन ऑप्शन से मैंने इसको आंसर लगा दिया, ठीक है। चलो अगला आता है बेटा नाभिकीय विखंडन क्या होता है।
देखो नाभिकीय फिर वही नाभिक, लेकिन विखंडन मतलब क्या होता है बेटा? टूटना। यानी कि जब एक भारी नाभिक, जब एक भारी नाभिक बेटा दो या दो से अधिक अधिक छोटे नाभिकों में टूट जाता है तो इसको बोलते हैं नाभिकीय विखंडन, नाभिकों का टूटना। समझ में आ रही है? चलिए तीसरी मैं बात करता हूं बेटा उत्परिवर्तन की, ठीक है। उत मतलब होता है सडनली, अचानक परिवर्तन, जानती हो बेटा चेंज, ठीक है। यानी कि अचानक कोई परिवर्तन हो जाए, अगर जीव में अचानक कोई परिवर्तन हो जाता है तो उसको बोलते हैं बेटा उत्परिवर्तन। यानी कि जीवों में, मैं इसको लिखूं अगर, तो जीवों में अचानक परिवर्तन, क्या बेटा? जीवों में अचानक परिवर्तन, जीवों में अचानक परिवर्तन को हम बोलते हैं उत्परिवर्तन। बात समझ रहे हो बेटा? अगला दिया है आपको संवेग संरक्षण। बहुत बढ़िया क्वेश्चन बेटा। संवेग संरक्षण क्या होता है? तो देखो संरक्षण का बेटा मतलब होता है कंजर्वेशन जिसको बोलते हैं। मतलब संरक्षण का मतलब ध्यान रखना, ना ही हम बना सकते ना ही हम मिटा सकते, ठीक है, ना ही हम बना सकते ना ही हम मिटा सकते, केवल हमारा काम है चेंज करना, ठीक है। यानी कि इस एक, इस नियम के अनुसार संवेग संरक्षण का नियम कहता है कि संवेग को ना ही आप बना सकते हो, उत्पन्न कर सकते हो, ना ही आप नष्ट कर सकते हो। इसको मोमेंटम बोलते हैं हम लोग, ठीक है बेटा। संवेग की अगर मैं बात करूं थोड़ी सी, तो संवेग को हम प्रदर्शित करते हैं बेटा P से, और इसका फॉर्मूला होता है m इंटू we, ठीक है। P बराबर क्या होता है बेटा? M इंटू we, जहां m क्या होता है बेटा? M होता है उसका मास यानी कि द्रव्यमान, और v क्या होता है उसका? V होती है वेलोसिटी। V क्या होती है बेटा? वेलोसिटी। वेलोसिटी यानी कि हम बोलेंगे उसको वेग। बात समझ में आ रही है? इस क्वेश्चन के माध्यम से बच्चों हमने कम से कम सात आठ क्वेश्चन अपने कंप्लीट कर लिए। पढ़ाई ऐसी ही तो करनी है, पढ़ाई सर ऐसे ही तो करनी है। क्या पूछा था? हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया, अभिक्रिया पर आधारित है? ऑप्शन क्या था हमारा? नाभिकीय संलयन, बिल्कुल राइट आंसर था। यानी कि जब दो नाभिक मिल करके एक बड़ा नाभिक बनाएंगे तो नाभिकीय संलयन हो जाएगा। विखंडन का मतलब क्या होता है? बड़ा नाभिक है, टूट गया, टूटने को क्या वो माध्यम से आपको कितने सारे आंसर मिल गए। बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बात करें। मयंक तिवारी नमस्ते सर, नमस्ते बेटा। चलिए बेटा आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। जल्दी से बेटा स्क्रीनशॉट लो इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, और कोशिश ये करना बेटा जितना ज्यादा हो सके, जितना ज्यादा इसको लिखो, ठीक है। इसको क्या लिखने की आदत डालो, अगर लिखने की आदत डालोगे तभी काम अच्छा होगा, तभी मजा आएगा आपको, बहुत बढ़िया मजा आएगा। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है बेटा परमाणु बम। अभी क्या था? हाइड्रोजन बम। अब क्या आ गया? परमाणु बम। वहां क्या इस्तेमाल कर रहे थे बेटा? हाइड्रोजन के नाभिक इस्तेमाल कर रहे होंगे ना, ठीक है। अब आता है परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है, ठीक है। यहां सही कर लेना बेटा, यहां क्या कर लेना, पर आधारित है। परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है। अब देखो यहां पर क्या होगा, सबसे पहले कमेंट में बताएंगे बेटा आंसर, जरा कमेंट में आंसर बताओ, जरा कमेंट में आंसर बताओ क्या होगा, जिसको आता हो, जिसको नहीं आता फिर मैं बता रहा हूं, इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। अब देखो परमाणु बम बेटा, परमाणु बम क्या होता है? अभी आपने पढ़ा होगा, एक परमाणु मूवी आई थी जॉन इब्राहिम की, ठीक है। तो परमाणु बम क्या होता है कि नाभिक टूटते हैं, और मैंने अभी दो मिनट पहले बताया आपको, जब टूटते हैं यानी कि भारी नाभिक छोटे छोटे नाभिकों में टूटता है तो इसको बोलते हैं बेटा नाभिकीय विखंडन, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। संलयन अभी हमने पढ़ा, संलयन क्या होता है? संलयन का मतलब होता है जुड़ना, यानी कि नाभिक जुड़ जाएंगे तो वो संलयन हो जाएगा। संचरण, ट्रांसमिशन, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ट्रांसमिशन, यानी कि एक स्थान से, एक स्थान से दूसरे स्थान तक, ठीक है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक, जब पदार्थ एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं क्या? संचरण कहते हैं। कि डेफिनेशन भी पढ़ते जाना, डेफिनेशन पूछ देते हैं बेटा। संवहन क्या होता है? संवहन क्या होता है बेटा? संवहन क्या होता है? संवहन बेटा होता है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कन्वेक्शन, ठीक है। संवहन क्या होता है? संवहन होता है बेटा ऊष्मा संचरण की विधि। ऊष्मा संचरण की एक विधि होती है, यानी कि जब भी किसी द्रव या गैस में, किसमें? द्रव या गैस में, द्रव या गैस में, ठीक है, जब भी किसी द्रव या गैस में ऊष्मा संचरण होती है, यानी ऊष्मा एक जगह से दूसरी जगह जाती है, तो इस प्रक्रिया को क्या बोलेंगे बेटा? ऑप्शन नंबर सी ये बोलेंगे, क्या बोलेंगे? संवहन, ठीक है। तो इससे क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? क्वेश्चन समझ में आ रहा है? तो क्वेश्चन क्या था हमारा? क्वेश्चन कह रहा था परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित थी? आंसर था हमारा नाभिकीय विखंडन, यानी कि नाभिक टूट रहे थे। आपसे पूछ देते अगर नाभिकीय संलयन क्या होता है, नाभिकों का जुड़ना, संचरण क्या होता है, पदार्थ का एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना, और संवहन क्या होता है बेटा, द्रव और गैस में ऊष्मा संचरण। बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? चार ऑप्शन क्लियर होगा कि नहीं होगा? चलिए नोट करिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लें, जल्दी से बेटा इसकी स्क्रीनशॉट लो। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ हम, जल्दी से नोट करो। क्वेश्चन नंबर थर्ड, रडार के आविष्कारक कौन है भैया? किसके? रडार के आविष्कारक कौन है? चलो, रडार जानते हो क्या होता है? रडार क्या होती है भैया? रडार होता है कि जो अंतरिक्ष में स्थित कृत्रिम उपग्रह है, जो सिग्नल भेजने का काम करता है, वही तो होती है radar. R A D A R क्या होता है भैया? R A D A R, radar होती है, ठीक है। इसका काम होता है सिग्नल भेजने का। इसके भैया आविष्कारक कौन थे? मतलब हु डिस्कवर्ड रडार, किसने डिस्कवरी की थी? तो बेटा रडार की डिस्कवरी की थी अल्बर्ट टेलर। किसने की थी? अल्बर्ट टेलर ने की थी, ठीक है। अब ये तीन आए तो इनका कुछ ना कुछ तो मतलब होगा बेटा। जैसे फ्रैंक हीटल है, ठीक है, अगर मैं बताऊं आपको तो बेटा फ्रैंक हीटल ने आपके जेट इंजन का आविष्कार किया था। किसका किया था बेटा? जेट इंजन। किसका किया था? जेट इंजन का आविष्कार किया था।
लैंडस्टीनर, कार्ल लैंडस्टीनर ने बेटा रक्त समूहों की खोज की थी, ठीक है, और रक्त समूहों की खोज की थी, जिसको बोलते हैं बेटा ब्लड ग्रुप, जिसको बोलते हैं ब्लड ग्रुप, ठीक है। और मार्कोनी, मार्कोनी किसकी थी भैया? जल्दी से बताएं बेटा, जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में कि मार्कोनी ने किसकी खोज की थी, जल्दी से बताओ। सबसे पहले तो बेटा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अभी तीन लोग ही लाइव हैं, ठीक है, जल्दी से नोट कर, जल्दी से शेयर कीजिए इसको, ठीक है। मार्कोनी ने बेटा की थी रेडियो की, किसकी की थी? रेडियो की। अगर आप एक डेढ़ घंटे आराम से बैठ के इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो मैं गारंटी देता हूं कि जितनी मेरी क्लास है बेटा, उस क्लास को अगर पढ़ के जाओगे तो क्वेश्चन आपको बाहर नहीं आएगा, ठीक है। ये मेरी गारंटी है कि उस चैप्टर से उस क्वेश्चन के रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है तो बाहर नहीं जाता है, ठीक है, क्योंकि मैं क्या कर रहा हूं, आपको ऑप्शन से भी आंसर निकाल के दे रहा हूं, ठीक है। तो इस मेरी क्लास को बड़े ध्यान से सुनना है बेटा। चलो अब अगर मैं थोड़ी बात कर लूं बेटा रक्त समूहों की, ठीक है, थोड़ी सी अगर मैं बात करूं बेटा रक्त समूह की, रक्त समूह क्या होते हैं, ठीक है, देखो ब्लड ग्रुप क्या होते हैं इसके बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं बेटा। जो हमारे ब्लड ग्रुप होते हैं, ठीक है, ब्लड ग्रुप, ब्लड ग्रुप बेटा होते हैं, ए होता है, एक होता है बी होता है, एक होता है ए बी होता है, और चौथा हमारा ओ होता है, ठीक है। पेपर में पूछते क्या है बेटा, पेपर में देखो कहां से क्वेश्चन बनता है। पेपर में पूछता है कि सर्वदाता कौन होता है। सर्वदाता, सर्वदाता को बोलते हैं बेटा यूनिवर्सल डोनर, ठीक है, क्या बोलते हैं बेटा? Universal donor, universal donor. इसका मतलब क्या हुआ कि ऐसा कौन सा ब्लड ग्रुप है जो सारे ब्लड ग्रुपों को खून दे सकता है, तो बेटा वो होता है आपका ओ। कौन होता है बेटा? ओ। और अगर मैं बोलूं सर्वग्राही कौन होता है, सर्वग्राही, सर्वग्राही का मतलब क्या होता है बेटा? यूनिवर्सल रिसीवर, यूनिवर्सल रिसीवर, तो वो कौन सा होता है बेटा? वो होता है हमारा ए बी। बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? लैंडस्टीनर ने रक्त समूह की खोज की। रक्त समूह बेटा यानी ब्लड ग्रुप कितने होते हैं? चार प्रकार के, ए बी, ए बी और ओ। सर्वदाता कौन है यानी यूनिवर्सल डोनर कौन होता है बेटा? ओ। और सर्वग्राही कौन होता है हमारा? ए बी। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? पूरे क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं? आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है बेटा न्यूट्रॉनों की खोज किसने की? न्यूट्रॉन नहीं है, ध्यान रखना बेटा, यहां पर न्यूट्रॉन नहीं है, ये है आपका न्यूट्रॉनो। क्या है बेटा? न्यूट्रॉनो है यहां पर, ठीक है। अब अगर देखो जो न्यूट्रॉनों की, न्यूट्रॉनों की खोज की थी बेटा, वो की थी हमारी पाउली ने। किसने की थी भैया? वो हमारे वैज्ञानिक थे पाउली, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछ देते, अगर क्वेश्चन में पूछ देते आपसे कि न्यूट्रॉन की किसने की, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो ध्यान रखना, अगर आपसे पूछ देते वो कि न्यूट्रॉन की खोज किसने की, तो बेटा न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जेम्स चैडविक। किसने की थी बेटा? जेम्स चैडविक ने की थी। कई बच्चे तो यहीं गलती करेंगे, कई बच्चे बेटा यहीं कर लेंगे न्यूट्रॉनो, पूरा पढ़ेंगे नहीं ध्यान से, वहीं देखेंगे न्यूट्रॉन, वो कहेंगे पेपर गलती छप गया न्यूट्रॉन होगा, और तुरंत आंसर क्या लगाएंगे? चैडविक। पेपर ने जानबूझ के, आयोग ने जानबूझ के यहाँ पर चैडविक दे रखा है कि अगर आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए तुरंत आप चैडविक लगाओगे, क्योंकि बच्चा हमें ये पता होता है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन का सबको पता रहता है, लेकिन न्यूट्रॉन का बहुत ही कम पता होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या है? बी हमारा पाउली बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। अब बेटा देखो, अब मैं थोड़ा और बात करूं, रदरफोर्ड के बारे में बात करते हैं। रदरफोर्ड ने बेटा अपने एक प्रयोग दिया था, पढ़ा होगा सबने, अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग, अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट दिया था, ठीक है। यानी कि नाभिक की संरचना के बारे में इन्होंने बताया था। कहीं कहीं पर बेटा किसी बुक में लिखोगे कि उन्होंने प्रोटॉन की भी खोज की थी, ठीक है। उसके बाद ये एंडरसन नहीं, एंडरसन है बेटा, ये क्या है? एंडरसन। एंडरसन ने बेटा किसकी खोज की थी? इन्होंने की थी बेटा पॉजिट्रॉन की। किसकी खोज की थी इन्होंने? पॉजिट्रॉन की खोज की थी। किसकी की थी? पॉजिट्रॉन की। अब ये पॉजिट्रॉन है क्या? आपने तो पढ़ा है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये पॉजिट्रॉन क्या है? तो बेटा इलेक्ट्रॉन के बराबर ही, यानी कि इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान के बराबर, इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान के बराबर एक कण होता है जिसको बोलते हैं हम पॉजिट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान के बराबर, ठीक है। जितना इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है लगभग लगभग पॉजिट्रॉन का भी बराबर होता है। लेकिन, लेकिन ध्यान रखना बेटा, लेकिन यहाँ मैं एक बात बता दूं आपको कि जो इलेक्ट्रॉन होता है, यानी इलेक्ट्रॉन होता है वो हमारा निगेटिव होता है। इलेक्ट्रॉन कैसा होता है? ने-, निगेटिव। लेकिन अगर मैं बात करूं बेटा पॉजिट्रॉन की, किसकी बात करूं? पॉजिट्रॉन की, तो जो पॉजिट्रॉन होता है बेटा वो हमारा पॉजिटिव होता है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? ठीक है। जेम्स चैडविक, जेम्स चैडविक मैं आपको बता ही चुका हूं, जेम्स चैडविक आपको बता ही चुका हूं क्या होता है, इन्होंने न्यूट्रॉन की खोज की थी। क्लियर हुए? चार ऑप्शन क्लियर हो गए, चार ऑप्शन क्लियर, मतलब एक एक चीज, एक एक माइनर पॉइंट्स भी हम लोग यहाँ पर क्लियर कर रहे हैं। जल्दी से बेटा स्क्रीनशॉट लो, इसका स्क्रीनशॉट लो, आगे बढ़ते हैं, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो बेटा, बढ़े आगे। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन कह रहा है बेटा आवर्त के नियम की खोज किसने की थी? बहुत बढ़िया, आवर्त के नियम जिसको बोलते हैं पीरियोडिक टेबल, ठीक है, आवर्त नियम। कई बार बेटा कई बच्चे पढ़ते होंगे आवर्त नियम, मेंडलीफ का आवर्त नियम, मेंडलीफ का आवर्त नियम, यानी कि ऑप्शन नंबर डी तो बिल्कुल राइट आंसर होगा इसका, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल भैया राइट आंसर होगा। मेंडलीफ ने ही क्या किया था, हमारी आवर्त सारणी दी थी, ठीक है, आवर्त सारणी दी थी। अब मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या कहता है कि भौत तत्वों के भौतिक व रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के क्या होते हैं, अनुक्रमानुपाती होते हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई है कि नहीं आ गई? अब आवर्त की मैं बात करूं, ठीक है, मेंडलीफ का जो आवर्त नियम दिया था परमाणु क्रमांक और परमाणु भार।
अब टॉरिसेली ने बेटा क्या किया था, तो ध्यान रखना बेटा, टॉरिसेली ने, टॉरिसेली ने बेटा बैरोमीटर के आविष्कार किया था। किसका? बैरोमीटर का। किसका आविष्कार किया था? बैरोमीटर। ये बैरोमीटर क्या होती है? ये बैरोमीटर बच्चों होता क्या है? हमने कल बताया था आपको, बैरोमीटर का यूज हम लोग करते हैं वायु दाब नापने में। किसका नापने में बेटा? वायु दाब, एटमॉस्फेरिक प्रेशर नापने में हम लोग बैरोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। आइंस्टीन, बहुत बढ़िया, आइंस्टीन ने बेटा एक इक्वेशन दी थी, E बराबर एम सी स्क्वायर, E बराबर एम सी स्क्वायर, जहां पर बेटा E क्या होता है? E होती है हमारी एनर्जी। E क्या होती है बेटा? एनर्जी। एनर्जी यानी कि ऊर्जा। M क्या होता है बेटा? मास, मास यानी कि द्रव्यमान। C क्या होता है बेटा? Speed of light, speed of light यानी कि प्रकाश का वेग, इस प्रकाश का वेग। और प्रकाश का वेग अगर पूछे कितना होता है? थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड बेटा क्या होता है? हमारे प्रकाश का वेग होता है। बात समझ में आ रही है? अगर मैं थोड़ा और आगे बात करूं, थोड़ा सा मैं इसको डिटेल में ले चलूं आपको, तो यहां से बेटा एक क्वेश्चन याद रखना कि आइंस्टीन को सन 1921 में, कब बेटा? 1921 में मिला था इन्हें नोबेल प्राइज, ठीक है, ध्यान रखना उन्नीस सौ इक्कीस में इनको मिला था नोबेल प्राइज। किसके लिए मिला था? प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन। किसके लिए बेटा? यहाँ मैं अगर लिख दूं आपको तो ध्यान रखना इस चीज को, भूलना नहीं, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको याद रखना। तो किसके लिए मिला था इन्हें? प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन, ठीक है, प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन के लिए इनको मिला था बेटा, ठीक है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? यानी कि उन्नीस सौ इक्कीस में नोबेल प्राइज मिला था प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन के लिए। जॉनसन, जॉनसन ने बेटा ध्यान रखना, जॉनसन ने आपके बनाया था माइक्रोस्कोप। क्या बनाया था इन्होंने? माइक्रोस्कोप की खोज की थी। माइक्रोस्कोप जानते हो? माइक्रोस्कोप जिसको बोलते हैं सूक्ष्मदर्शी, जिसको बोलते हैं सूक्ष्मदर्शी, यानी कि छोटी से छोटी चीजों को हम बड़ा रूप में देख सकें उसको बोलते हैं माइक्रोस्कोप। चलिए स्क्रीनशॉट ले, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आगे बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन है बेटा, प्रथम नाभिकीय रिएक्टर किसके निर्देशन में बनाया गया था? प्रथम नाभिकीय रिएक्टर हमारा किसके निर्देशन में बनाया गया था? तो ध्यान रखना बेटा, जो प्रथम नाभिकीय रिएक्टर है वो एनरिको फर्मी के निर्देशन में बनाया गया था। कहाँ बनाया गया था? एनरिको फर्मी के निर्देशन में बनाया गया था। अब क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं बेटा, कब बनाया था? कब बनाया था? तो ध्यान रखना बेटा 4 अगस्त। कब? 4 अगस्त 1956। कहां पर? 4 अगस्त 1956 को बनाया था। कहां बनाया था बेटा? कहां बनाया था? ध्यान रखना ट्रॉम्बे। कहां बनाया था? ट्रॉम्बे में। अब ट्रॉम्बे में किस जगह बनाया था? तो बेटा आपने पढ़ा होगा भाभा अनुसंधान केंद्र। क्या पढ़ा होगा बेटा? भाभा अनुसंधान केंद्र। अनुसंधान केंद्र, यहीं पर क्या हुआ था बेटा? पहला नाभिकीय रिएक्टर बनाया गया था।
समझ में आया? पूरी समझ में आ रही है बात? नाभिकीय रिएक्टर किसके निर्देशन में? चार अगस्त उन्नीस सौ छप्पन को। कहाँ पर? ट्रॉम्बे में। कहाँ पर? ट्रॉम्बे में भी भाभा अनुसंधान केंद्र पर। किसने निर्देशन में हुआ था बेटा? एनरिको फर्मी के निर्देशन में हुआ था। बात क्लियर हो रही? आगे बढ़े, अब जल्दी से स्क्रीनशॉट ले, फटाफट लेते चलें बेटा, आगे बढ़ते हैं, टाइम कम है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है? प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? भैया प्रथम हाइड्रोजन बम बनाया कब गया था? तो ध्यान रखना है भैया, प्रथम जो हाइड्रोजन बम बनाया था वो बना था उन्नीस सौ बावन में। क्या बना था बेटा? उन्नीस सौ बावन में। अभी हमने पढ़ा है थोड़ी देर पहले, हाइड्रोजन बम में होता है क्या बेटा? हाइड्रोजन बम में क्या नाभिकीय संलयन होता है, नाभिक आपस में जुड़ते हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही। उन्नीस सौ बावन में आपका प्रथम हाइड्रोजन बम बनाया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है बेटा, प्रोटॉन किस प्रकार का कण है? प्रोटॉन किस प्रकार का कण है? तो इसके बारे में थोड़ा समझेंगे हम, ठीक है। प्रोटॉन के बारे में पढ़ो बेटा, ठीक है। ध्यान रखना, जो नाभिक होता है बेटा, अगर मैं अणु के परमाणु के अंदर बात करूं तो ये बीच का जो पार्ट होता है, जो बीच का वो पार्ट होता है, इसको हम बोलते हैं नाभिक। क्या बोलते हैं इसको? नाभिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको बेटा? नाभिक। नाभिक के अंदर बेटा दो कण रहते हैं, एक रहता है हमारा प्रोटॉन और एक रहता है न्यूट्रॉन। इसके चारों ओर अगर मैं बात करूं तो इसके चारों ओर बेटा कई वृत्ताकार गच्छाएं होती हैं, ऑर्बिट्स होते हैं कई सारे, ठीक है। गोल गोल क्या होते हैं बेटा? ऑर्बिट्स होते हैं। और अगर मैं इन ऑर्बिट्स में बात करूं तो इन ऑर्बिट्स में हमारे इलेक्ट्रॉन घूमते हैं। कौन घूमते हैं बेटा? इलेक्ट्रॉन घूमते हैं, ठीक है। तो अब अगर यहां से बेटा क्वेश्चन आ जाए कि जो प्रोटॉन होते हैं वो कैसे कण होते हैं, ठीक है। जो प्रोटॉन होते हैं हमारे, जो बेटा प्रोटॉन होते हैं वो होते हैं हमारे पॉजिटिव पार्टिकल। कैसे होते हैं? पॉजिटिव। पॉजिटिव को बोलते हैं हम क्या बेटा? धनावेश। क्या बोलते हैं? धनावेश होते हैं। बात समझ में आ रही है? उसके बाद अगर अगर आपसे पूछ देते वो यहाँ पर कि इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं, अगर आपसे पूछ देते कि इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन बेटा याद रखना कैसे होते हैं? निगेटिव होते हैं। निगेटिव मतलब क्या होता है बेटा? ऋणावेश। कैसे होते हैं? ऋणावेश होते हैं, यानी कि इनमें माइनस साइन होता है, ठीक है। अगर आपसे पूछ देते बेटा न्यूट्रॉन, यानी कि हम एक ही बार में तीनों पढ़ लेंगे, एक ही बार में तीनों कवर कर रहे हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही है, एक ही बार में तीनों हम कवर करेंगे। अगर आपसे पूछ रहा है वो कि न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन बेटा होता है हमारा आवेश रहित। क्या रहता है बेटा? आवेश रहित, यानी न्यूट्रल, यानी कि इस पर कोई भी चार्ज नहीं होता। तो बेटा ध्यान रखना कि परमाणु के अंदर जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं, जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी होते हैं। इसीलिए तो कहते हैं कि अणु जो परमाणु होता है वो उदासीन होता है। कैसा होता है बेटा? उदासीन होता है। चलिए आगे बात करें, यानी कि प्रोटॉन का पूछा था, प्रोटॉन कैसा होगा बेटा? धनावेश। कैसा होगा? धनावेश होगा, ठीक है। प्रोटॉन कैसा होगा? धनावेश होगा। जितिन कुशवाहा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ो बेटा। अगला कह रहा है इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का गुण है? अभी मैंने बताया इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन कैसा होता है बेटा? ऋण आवेश। इलेक्ट्रॉन कैसा होता है? ऋण आवेश। कैसा होता है? ऋण आवेश। देखा, उस क्वेश्चन को पढ़ने से यह हमारे क्वेश्चन क्लियर होते चले आए। ठीक है, बात सबको समझ में आ रही है? सबको समझ में आ रही है भैया? आगे बढ़े, चलो अगला question, question number thirty, ten. Question कह रहा है बेटा न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है? जो न्यूट्रॉन है हमारा वो किस प्रकार का कण है? देखो फिर बताया, proton positive, electron negative, neutron no charge, electron negative, proton positive और न्यूट्रॉन नो चार्ज। देखो इसको याद करने की ट्रिक देखो बेटा, इसको याद करने की ट्रिक देखो जरा, याद करने की ट्रिक देखो। इलेक्ट्रॉन, ठीक है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। बहुत अच्छी शानदार ट्रिक दे रहा हूं, जिंदगी में कभी नहीं बोलोगे, जिंदगी में कभी नहीं बोलोगे, इस ट्रिक को फॉलो कर लेना, ठीक है, कि कौन सा प्लस कौन सा माइनस। देखो यहां पर क्या लिखा है, एन, न्यूट, एन से न्यूट्रॉन और एन से ही होता है बेटा नो चार्ज, एन से ही क्या होता है, नो चार्ज। बात समझ में आ रही है? पी से होता है प्रोटॉन और पी से ही होता है बेटा पॉजिटिव, पी से ही क्या होता है, पॉजिटिव। अब बचा क्या बेटा, अब जब पॉजिटिव हो गया, नो चार्ज हो गया, तब बचा होगा नेगेटिव। बात समझ में आ रही है? ये ट्रिक समझ में आई बेटा? एन से देखो नो चार्ज, पी से बेटा पॉजिटिव चार्ज, अब बचा जो है वो नेगेटिव ही तो होगा, यानी इलेक्ट्रॉन नेगेटिव, प्रोटॉन पॉजिटिव और न्यूट्रॉन हमारा नो चार्ज। बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो जल्दी से इसका। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ पहुंचेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है बेटा परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? ठीक है, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? जो लोग भैया देख रहे हैं लाइव, जल्दी से इसका आंसर करें कि परमाणु बम का आविष्कार किसने किया। कौन थे भैया वैज्ञानिक जिन्होंने परमाणु बम को ही बना डाला था? ठीक है, परमाणु बम का इन्होंने आविष्कार कर डाला, ऐसे कौन थे? जल्दी से बेटा नोट करो। परमाणु बम, देखो बेटा परमाणु बम की अगर मैं बात करूं तो परमाणु बम का आविष्कारक कौन थे बेटा? ऑटो हॉन। कौन थे? ऑटो हॉन। ठीक है, ऑटो हॉन ने बेटा परमाणु बम का आविष्कार किया था। ये बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? अच्छा चलो, ये माइकल फैराडे ने फिर क्या किया था? तीसरे नंबर पे हमारे कौन है? विलियम साल्क, इनने क्या किया था? और गैलीलियो ने क्या किया था? ठीक, इनके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। जो माइकल फैराडे थे बेटा, इन्होंने विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियम दिए थे। विद्युत चुंबकीय प्रेरण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियम, ठीक है, यानी कि लॉज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ठीक है, लॉज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन बताया था माइकल फैराडे ने। विलियम सॉल्क, बेटा कई बार पढ़ चुके हैं विलियम सॉल्क। विलियम सॉल्क ने बेटा क्या किया था? पोलियो, ठीक है, पोलियो जानते हो, जो गांव-गांव में आते हैं, घर-घर में आते हैं, दो बूंद जिंदगी की, ठीक है, दो बूंद जिंदगी की, बेटा उस पोलियो की वैक्सीन का आविष्कार किसने किया था? हमारे विलियम सॉल्क ने। और वास्तव में अगर ये ना होते तो भारत की कई सारी जनसंख्या आज विकलांग होती, ठीक है, इनका बहुत अच्छा बेटा योगदान रहा। इसके बाद गैलीलियो, गैलीलियो ने बेटा क्या किया? गैलीलियो भैया ये क्या थे? ये तो थे ही तो थे दूरबीन के आविष्कार, ठीक है, बैठ के आराम से देख लो, कहीं पर भी बैठे हो दूर देख लो आराम से, ठीक है, दूरबीन मतलब दूर का दृश्य देख लो, ठीक है। चलो भैया नोट करो जल्दी से, नोट करो, आगे बढ़ते हैं, हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बेटा कह रहा है कि प्रथम परमाणु बम कब बनाया गया था? प्रथम परमाणु बम हमारा कब बनाया गया था? तो ध्यान रखना बेटा, जो प्रथम परमाणु बम था, जो प्रथम परमाणु बम था वो बनाया गया था भैया 1945 में। तो यहाँ देखो विज्ञान में बेटा थ्योरी के क्वेश्चंस भी आ रहे हैं, सन भी पूछ रहे हैं, क्या पता आविष्कार भी पूछ दें, ठीक है, तो कुछ भी पूछ सकते हैं बेटा, विज्ञान के रिलेटेड आपसे पूछ सकते हैं। तो आपको क्या करना है, वो टॉपिक पूरा ही कवर करके चलना है। आप तो मेरी वीडियो को देखते रहना, जो मैं बोलूँ उस चीज़ को नोट करते रहना, निश्चित ही आपको 10-12 दिन में फर्क देखने लगेगा कि हाँ विज्ञान के प्रति हमारी भी रुचि जगने लगी है। चलिए बात समझ में आया बेटा, प्रथम परमाणु बम बेटा 1945 में बनाया गया था। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन 13वें नंबर का कह रहा है इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन बेटा, कई बार बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि इधर की इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी, ठीक है। चलो देखते हैं, बहुत अच्छी से मैं बात बता रहा हूं आपको। जो बेटा इलेक्ट्रॉन की जो खोज की थी वो हमारे की थी किसने? इलेक्ट्रॉन की खोज की थी बेटा जे जे थॉम्सन ने। किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने हमारे इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। चलो अगर मैं इलेक्ट्रॉन की बात करूं, इलेक्ट्रॉन का जो बेटा प्रतीक चिन्ह होता है वो ई माइनस होता है, प्रोटॉन का क्या होता है? पी प्लस होता है। अगर न्यूट्रॉन की बात करो तो एन जीरो होता है, ठीक है। कभी कभी पेपर में पूछ देंगे कि ये किसका प्रतीक चिन्ह है, किसका साइन है, ये तो इलेक्ट्रॉन का है, ये किसका है? प्रोटॉन का है, और ये किसका है? न्यूट्रॉन का है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन की बात करूं तो बेटा इलेक्ट्रॉन की किसने की थी? इलेक्ट्रॉन की की थी भैया जे जे थॉम्सन ने कर दी थी। इलेक्ट्रॉन की जे जे थॉम्सन ने कर दी थी। प्रोटॉन की किसने की थी? तो बेटा आप लोग पढ़ेंगे रदरफोर्ड पढ़े होंगे आप, रदरफोर्ड। लेकिन अगर बात करें तो रदरफोर्ड से पहले भी एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था गोल्डस्टीन। क्या नाम था बेटा? गोल्डस्टीन। लेकिन अच्छे से क्लासीफाई नहीं करा पाया, इसलिए इनका नाम नहीं हुआ, ज़्यादा नाम नहीं हुआ, लेकिन वास्तविक बेटा गोल्डस्टीन ही थे। न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन कौन थे? अभी हमने पढ़ा है, अभी हमने पढ़ा है जेम्स चैडविक। कौन थे भैया? James Chadwick. जेम्स चैडविक जो थे इन्होंने हमारे न्यूट्रॉन की खोज की, यानी कि इलेक्ट्रॉन की जे थॉम्सन ने, प्रोटॉन की गोल्डस्टीन ने और न्यूट्रॉन की जेम्स चैडविक ने इसकी स्थापना डिस्कवर की थी, ठीक है। एंडरसन पता ही है आपको, पॉजिट्रॉन की की थी, रदरफोर्ड का अल्फा प्रयोग आया था, और चैडविक हमारे न्यूट्रॉन के। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो इसका, जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट लो। आगे बढ़ते हैं।
चौदहवें नंबर का प्रश्न, चौदहवें नंबर का प्रश्न कह रहा है प्रोटॉन की खोज। देखो फिर वही वर्ड आ गया, प्रोटॉन की खोज। क्या लगाओगे बेटा, क्या लगाओगे? गोल्डस्टीन। क्या लगाओगे आप? गोल्डस्टीन, ठीक है। क्या लगाओगे आप? गोल्डस्टीन, ठीक है। डॉल्टन, डॉल्टन का परमाणुवाद पढ़ा है आपने? डॉल्टन का परमाणुवाद सबसे पहले इन्होंने डॉल्टन ने नियम दिया था, वो नाभिक की संरचना के बारे में डॉल्टन ने बताया था, ठीक है। उसके बाद मेल्टन को जानते ही हो, आवर्त सारणी वाला, आवर्त सारणी के तत्वों के रासायनिक और भौतिक गुण। रदरफोर्ड अल्फा स्क्रीन बता चुके हैं आपको, यानी कि प्रोटॉन की खोज किसने की थी बेटा? गोल्डस्टीन ने। बात समझ में आ रही है? तो प्रोटॉन की खोज किसने की थी? हमारे गोल्डस्टीन ने। आगे बढ़े, चलो पंद्रहवें नंबर क्वेश्चन, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? देखो बेटा न्यूट्रॉन की खोज किसने की, अभी हमने पढ़ा। न्यूट्रॉन की खोज किसने की बेटा? जेम्स चैडविक। किसने की बेटा? जेम्स चैडविक ने। जेम्स चैडविक, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल राइट आंसर होगा। ये बार बार रिपीट, गैलीलियो ने किसने की थी बेटा? गैलीलियो ने किसकी की थी? गैलीलियो ने की थी बेटा दूरबीन की। किसकी की थी इन्होंने? गैलीलियो ने की थी बेटा दूरबीन, ठीक है, दूरबीन की खोज की थी। उसके बाद न्यूटन, बहुत बढ़िया भैया, न्यूटन इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, क्या पता आपकी शिफ्ट में आ जाए न्यूटन ने किसकी खोज की थी, आ सकता है। न्यूटन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है बेटा, बार बार कह रहा हूं कि न्यूटन ने बेटा किसकी खोज की थी, तो न्यूटन ने बेटा खोज की थी किसकी? न्यूटन ने खोज की थी ग्रेविटी। किसकी खोज की थी बेटा? ग्रेविटी, यानी कि गुरुत्वीय त्वरण किसकी खोज की थी, ठीक है। ग्रेविटी जानते हो ना कि कोई भी वस्तु को पृथ्वी क्या करती है, अपने केंद्र की ओर आकर्षित करती है, अपने आप के अंदर खींचती है, इसी को तो क्या बोलते हैं हम, ग्रेविटी बोलते हैं। इसकी खोज किसने की थी? न्यूटन। वो तुमने कहानी सुनी होगी, न्यूट-, वो जो न्यूटन था वो पेड़ के किनारे बैठा था, ऊपर से सेब गिरा था, सिर पे गिरा था, वो कहानी सुनी है ना, वो न्यूटन की तो थी, उसी से तो नियम निकला था इनका, ग्रेविटी, न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का नियम। बात समझ में आ रही है? वो कहानी बेटा बहुत फेमस थी, वो सेब वाली कहानी है ना जो बहुत फेमस थी। आगे बढ़े, पानी पानी भैया, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है बेटा पोलियो की टीके की खोज किसने की, ठीक है, पोलियो की, पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? चलो तो पोलियो की टीके की खोज किसने की थी बेटा? जॉन ई सॉल्क, ठीक, अभी हमने पढ़ा ना सॉल्क, सॉल्क ने की थी हमारे क्या, पोलियो के टीके की खोज। चलिए आगे बात करें। हाँ, तो पोलियो के टीके को बेटा खोज किसने दी? जॉन सॉल्क ने की थी। जॉन हैरिसन की मैं अगर बात करूं, थोड़ा फास्ट चलते हैं, जॉन अगर हैरिसन की बात करूं तो बेटा इन्होंने बनाया था क्या? क्रोनोमीटर। क्या बनाया था बेटा? क्रोनोमीटर। क्रोनोमीटर किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? क्रोनोमीटर इस्तेमाल करते हैं गति को नापने के लिए, ठीक है, जो समुद्री यान होते हैं ना उनकी गति को नापने के लिए। जे जे थॉम्सन, जे जे थॉम्सन ने बेटा किसकी खोज की थी? इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। किसकी की थी?
इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। और बेटा यहाँ देखो, यहाँ एक वर्ड लिखा है जेड जॉनसन। क्या लिखा है बेटा? जेड जॉनसन। जॉनसन ने किसकी बेटा था? माइक्रोस्कोप, ध्यान रखना, ठीक है। आगे बात करें, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो, फटाफट स्क्रीनशॉट लो इसका। यहाँ लिख दे रहा हूं मैं सूक्ष्मदर्शी, ठीक है, यहाँ लिख दे रहा हूं मैं सूक्ष्मदर्शी, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चलो आगे बात करें, नोट करो बेटा, आगे देखो अगला क्वेश्चन, जल्दी से पढ़ो, जल्दी से पढ़ो। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है डायनामाइट, डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? ठीक है, अब देखो बेटा डायनामाइट कई बार पढ़ चुके हो, डायनामाइट एक विस्फोटक पदार्थ है। ये क्या है बेटा? विस्फोटक, ठीक है, ये क्या है बेटा? विस्फोटक पदार्थ है, ठीक है। उड़ाना हो किसी को, धुआं धुआं करना हो तो डायनामाइट का इस्तेमाल कर देना, ठीक है। हाँ, तो इसका बेटा जो श्रेय जाता है वो जाता है अल्फ्रेड नोबेल जी को, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर इसका बिल्कुल राइट आंसर। मेंडलीफ की बात करूं तो मेंडलीफ ने क्या दी थी बेटा? आवर्त सारणी, जिसको बोलते हैं पीरियोडिक टेबल, आवर्त सारणी, ठीक है। उसके बाद बेटा टॉरसोली, टोरिसोली ने बेटा क्या किया था? टेलीसोली ने क्या बनाया था? अभी हमने बताया था, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ क्या बनाया था टोरिसोली ने बेटा? बैरोमीटर। क्या बनाया था? बैरोमीटर। क्या बनाया था इन्होंने? बैरोमीटर। बैरोमीटर से क्या करते हैं? बैरोमीटर से हम लोग मानते हैं दाब, क्या मापते हैं बेटा? वायुमंडलीय दाब मानते हैं। माइकल फेराडे, माइकल फेराडे ने बेटा क्या किया था? विद्युत चुंबकीय प्रेरण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियम, ठीक है। अब विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन क्या होता है बेटा? चुंबक के माध्यम से बिजली प्रवाहित करना, ठीक है, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र में चेंज करो और हमें बिजली मिल जाए तो क्या बन जाता है? वो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना बन जाती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। जल्दी से नोट करो, जल्दी से नोट करो भैया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। रुकना नहीं है, ठीक है, रुक जाएंगे तो फिर दिक्कत होगी, रुक जाएंगे तो दिक्कत होगी, रुकना नहीं है, बिना हाथ रोके हुए बस लिखते चलो, मजा आएगा। चलो क्वेश्चन नंबर अठारह, पॉजिट्रॉन, ठीक है, पॉजिट्रॉन है बेटा, वो क्या है? पॉजिट्रॉन है। तो पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? पॉजिट्रॉन की खोज किसने की बेटा? अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया, पॉजिट्रॉन की बेटा खोज किसने की थी? एंडरसन, एंडरसन ने की थी। इसकी खोज की थी भैया, पॉजिट्रॉन की जो खोज की थी वो की थी हमारे एंडरसन भाई साहब ने। किसने की थी बेटा? एंडरसन भाई साहब ने की थी, ठीक है। अच्छा, पाउली ने क्या किया था बेटा? पढ़ा होगा आपने पाउली का अपवर्जन का नियम, ठीक है, पाउली का अपवर्जन का नियम, पाउली का अपवर्जन का नियम, जो नए रिपीट हो रहे हैं उनको पढ़ा रहा हूं मैं, ठीक है। पाउली का अपवर्जन का नियम, यानी इलेक्ट्रॉन भरते हैं ना हम लोग, उसमें थे ये नियम, ठीक है। उस देखो यहाँ रॉन्टजन बेटा कई बार पेपर में पूछा गया, रॉन्टजन क्या होता है? रॉन्टजन ने किसके आविष्कार किया था? रॉन्टजन ने बेटा ध्यान रखना एक्सरे, जो हमारी एक्सरे होती है ना, उसका इस्तेमाल किया, उसका आविष्कार किया था किसने? रॉन्टजन ने। बात समझ में आ रही है? जल्दी से नोट करो, जल्दी से नोट करो, आगे बढ़ते हैं फिर।
जल्दी से नोट करो, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है बेटा, निम्नलिखित में से किसकी वेदन क्षमता अधिक होती है? किसकी वेदन क्षमता अधिक होगी? देखो अल्फा कण, बीटा कण, गामा किरण और न्यूट्रॉन, ठीक है। तो किसकी वेदन क्षमता सबसे ज्यादा होगी, मतलब कौन जल्दी आर पार कर देगा? तो ध्यान रखना बेटा गामा किरण। जो गामा किरणें होती हैं इनकी जो भेदन क्षमता होती है वो सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। इनकी भेदन क्षमता जो होती है वो सबसे ज्यादा होती है। अब अगर क्वेश्चन आप पूछते हैं आपसे कि गामा किरणों की खोज किसने की थी, बहुत बढ़िया प्रश्न है बेटा कि गामा किरणों की खोज किसने की थी, तो बेटा वो करी थी किसने? विलार्ड ने, ठीक है। वैज्ञानिक विलार्ड ने बेटा गामा किरणों की खोज की थी, ठीक है। उसके बाद अगर पूछे सबसे ज्यादा भेदन क्षमता गामा किरणों की, उससे कम अगर पूछे उससे कम होती है बेटा बीटा किरणों की। किसकी होती है? बीटा किरण की। और सबसे कम होती है बेटा हमारे अल्फा किरण की, ठीक है। किसकी होती है? अल्फा किरण, ठीक है, अल्फा किरण, अल्फा किरण। बात समझ में आ रही है? ये बेटा अल्फा बीटा गामा का ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है, इसको याद कर लो बेटा, पेपर में पूछ देते हैं, ठीक है। चलो अगला देखो, अगला कह रहा है बेटा टेलीफोन का आविष्कार किसने किया, ठीक है। हु इन्वेंट टेलीफोन, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? चलो टेलीफोन का आविष्कार बेटा किसने किया? Alexander Graham Bell. किसने किया बेटा? Alexander Graham Bell. अच्छा एडिसन ने किसका किया था? जल्दी से बताओ, एडिसन ने किसका किया? तो बेटा एडिसन ने किया था किसका? बल्ब का। किसका? विद्युत बल्ब का। जो बल्ब जलाते हो पीला पीला घर पे जलता है, उस बल्ब का आविष्कार किया था, ठीक है। गैलीलियो ने, अभी हम पढ़ चुके हैं दूरबीन, किसका? दूरबीन का। अच्छा जी मार्कोनी, बहुत बढ़िया, जी मार्कोनी किसने आविष्कार किया था? तो ध्यान रखना बेटा, जी मार्कोनी ने किया था बेटा रेडियो का आविष्कार। किसका किया था? रेडियो, जो दूरसंचार होता है रेडियो, उसका आविष्कार किया था जी मार्कोनी ने, ठीक है। जल्दी से नोट करें, जल्दी से नोट करो, आगे बढ़ेंगे फिर। चलो question number 21, solar system. Solar system किसने खोजा था भैया? सोलर सिस्टम को, ठीक है, सोलर सिस्टम को भैया किसने खोजा था? कॉपरनिकस, केपलर, आर्यभट्ट या न्यूटन? तो ध्यान रखना बेटा, सोलर सिस्टम को खोज किसने की थी? कॉपरनिकस ने की थी। किसने की थी बेटा? कॉपरनिकस ने की थी। अच्छा कितने ग्रह हैं सोलर सिस्टम में? सोलर सिस्टम में बेटा 8 ग्रह, ठीक है। अच्छा सूर्य क्या है? एक बार पूछ देता है सूर्य एक क्या है? सोलर सिस्टम की बात कर रहा हूं तो सूर्य बेटा क्या है? एक तारा है, ग्रह नहीं है। सूर्य क्या है? एक तारा है, स्टार है, सन इज अ स्टार, ठीक है। सोलर सिस्टम की खोज किसने की? कॉपरनिकस ने की थी। फिर बेटा कॉपरनिकस ने जब नि-, अपने नियम दिए तो अच्छे से क्लासीफाई नहीं कर पाए, तो इसको सुधार करके जो नियम दिए थे वो दिए थे केपलर ने। किसने दिए थे? केपलर ने। ध्यान रखना बेटा, केपलर के 3 नियम हैं।
ठीक है, केपलर के कितने नियम हैं? तीन नियम। अगर पूछ दें केपलर ने ग्रहों संबंधी कितने नियम दिए, तो ध्यान रखना केपलर ने ग्रहों के संबंध में तीन नियम दिए थे। ठीक है, पहला बता दूं कि पहला के नियम क्या था कि सूर्य मध्य में होता है, सभी ग्रह चक्कर लगाते हैं। दूसरा बता दूं, दूसरे में क्या था कि जो ग्रह होते हैं वो समान समय में समान क्षेत्रफल तय करते हैं। और तीसरा अगर बता दें तो आवर्त काल का जो स्क्वायर होता है वो ग्रह को मिलाने वाली रेखा के घात तीन के समानुपाती होता है। तृतीय नियम क्या कहता है बेटा? T square proportional to A cube. ठीक है, ये तीनों नियम हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है? पहले में सूर्य मध्य में, ग्रह चारों तरफ, ये पहला नियम। दूसरा नियम समान समय में ग्रह समान क्षेत्रफल तय करता है। तीसरा आवर्तकाल का स्क्वायर उसके ग्रह के दूरी के बीच के क्यूब के समानुपाती। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ये तीनों नियम है बेटा, केपलर के तीन नियम। आर्यभट्ट ने क्या किया था बेटा? तो आर्यभट्ट ने बेटा शून्य का आविष्कार किया था। किसका किया था? शून्य, जीरो खोजा था हमारे आर्यभट्ट ने। ठीक है, उसके बाद न्यूटन, न्यूटन को तो पता है ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण की खोज की थी। क्लियर हुआ टॉपिक? क्लियर टॉपिक हुआ? चलो अगले अगले लिखो, आगे लिखो, आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या होता है? ट्रिगर क्या होता है बेटा? जैसे बंदूक में होता है ना ट्रिगर, इसको दबाते तुरंत का, इसके बिना काम नहीं कर सकते। ऐसे ही बेटा अगर नाभिकीय विखंडन में बात करें तो न्यूट्रॉन के बिना हम काम नहीं कर सकते। बात समझ में आ रही है? यानी कि न्यूट्रॉन क्या हो गया, इसका एक ट्रिगर हो गया। जल्दी से बेटा इसकी स्क्रीनशॉट लो। इन क्वेश्चनों को बेटा ज्यादा से ज्यादा आप पढ़ा करो, ठीक है। इन इनको जितना आप पढ़ोगे, जितना ज्यादा बार बार पढ़ोगे, इन चीज को समझो, गहराइयां समझो, एक दूसरे से जोड़ो, तब आपको बात समझ में आएगी। बात समझ में आ रही है? अगर आप इसको ऊपर ऊपर पढ़ोगे ना, आश्चर्य पढ़ते जाओगे तो पूरा क्वेश्चन क्लियर नहीं होगा। आप कंडीशन यही है, मैथ और बेटा मैथ तो आप क्या क्वेश्चन लगा के कर लोगे, लेकिन जीके जीएस साइंस कुछ ऐसे वर्ड, ऐसे सब्जेक्ट होते हैं कि अगर आपको परफेक्शन पता होगा तभी आप उनका करेक्ट आंसर कर पाओगे, अदरवाइज उस क्वेश्चन को आप छू नहीं पाओगे, गलती करके आ जाओगे। ठीक है, तो साइंस क्या होता है इसको फील करो, महसूस करो, साइंस को कनेक्शन करो, तब जाके साइंस समझ में आएगी। अगर साइंस समझना है तो काम चलाना है तो ऐसे ही पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ये क्वेश्चन तभी कर पाते हो जब आपको अंदर से, यानी कि जब क्वेश्चन का मतलब पता हो, क्वेश्चन क्या कह रहा है आपके बारे में पूरी पता हो, डिटेलिंग। अगर उस टॉपिक से आपको क्वेश्चन आ गया तो क्वेश्चन आप कर लोगे। अगर आपने ऊपर ऊपर पढ़ा होगा तो कम आ रहा होगा, फटाफट पढ़ा होगा तो क्या पता क्वेश्चन अगर घुमा के भी पूछते हैं तो क्या आप रह फंस जाओगे फिर वहां पर। ठीक है, तो जो मैं बता रहा हूँ उसको सुनते चलो। ठीक है, आगे बात करते हैं। चलो, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं रेलवे में। जी जी बिल्कुल, चलिए आगे बात करते हैं। बेटा अगर ये पेपर उठा के देखोगे तो यही क्वेश्चन आपको रेलवे में मिलेंगे। ठीक है, यही क्वेश्चन अगर आप पेपर देखोगे ना, पिछले साल के प्रीवियस पेपर उठा के देखोगे तो यही क्वेश्चन आपको मिलेंगे। यही क्वेश्चन घुमा के दे जाते हैं तो वहां पर रह जाते हो, फिर कहते हो सर हमें आया नहीं, हम पढ़ नहीं पाए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो बता रहे हैं ना वो उनको सुनो, और जो ऑप्शंस आप पढ़ रहे हो ना बेटा, उन ऑप्शन को भी तो फॉलो करना है हमें। मैं आपको ये, ये क्वेश्चन थोड़ी पता चल रहा है, ये क्वेश्चन तो बस मैं तो मुझे पता है सिंपल है, सब बच्चे कर लेंगे, लेकिन जो इसकी ब्रीफ आपको मिल रही है, जो मैं आपको ब्रीफ दे रहा हूँ, ये ऑप्शन से रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी तो आपकी कवर हो रहा है, ये भी तो सोचिए आप। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलो आगे देखो बेटा, क्वांटम सिद्धांत क्या कहता है, ठीक है। क्वांटम सिद्धांत किसने किया था बेटा? तो मैक्स प्लांक ने। किसने दिया था बेटा? मैक्स प्लांक ने हमारे क्वांटम सिद्धांत को दिया था। यानी क्वांटम थ्योरी किसने दी थी बेटा? मैक्स प्लांक ने हमारी क्वांटम थ्योरी दी थी, ठीक है। चलो अब मेंडलीफ का पता ही आवर्त सारणी, देखो एक वर्ड नया आया मैडम क्यूरी, तो मैडम क्यूरी ने बेटा रेडियम की खोज की थी। किसकी खोज की थी बेटा? रेडियम, रेडियम की इन्होंने खोज की थी मैडम क्यूरी ने, मैक्स प्लांक, ठीक है। आगे देखो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है बेटा रेडियो धर्मिता का आविष्कार, ठीक, बहुत बढ़िया क्वेश्चन बेटा। रेडियो धर्मिता का आविष्कार किसने किया था? ठीक है, रेडियो धर्मिता का आविष्कार किसने किया था? किसने किया था जल्दी से बताओ बेटा, जल्दी से बताओ। रेडियो धर्मिता का आविष्कार किसने किया था? तो रेडियो धर्मिता का आविष्कार किया था बेटा हेनरी बेकरेल। किसने किया था बेटा? हेनरी बेकरेल ने किया था, ठीक है। किसने किया था? हेनरी बेकरेल ने किया था। चलो अब देखना, बहुत अच्छी बात समझना, आइंस्टीन बता चुका हूं मैं आपको, ई बराबर एम सी स्क्वायर दिया था इन्होंने। अच्छा, रॉबर्ट कोच ने क्या किया था बेटा? जो कोई बता सकता है कि रॉबर्ट कोच ने क्या किया था? रॉबर्ट कोच ने क्या किया था? ठीक है, तो ध्यान रखना बेटा, रॉबर्ट कोच ने टीबी, ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, जिसको टीबी बोलते हैं, जिसको बोलते हैं हम क्षय रोग, क्या बोलते हैं बेटा? क्षय रोग। इसको हम और दूसरा नाम बोलें तो तपेदिक, ठीक है, यानी एक क्वेश्चन से बेटा कितने क्वेश्चन आपके क्लियर हो रहे हैं, ठीक है। टीबी, क्षय रोग, तपेदिक, इसकी दवाई दी थी, ठीक है, इसकी दवाई दी थी, क्या दी थी? इसकी दवा। उस दवा का नाम कोई बता सकता है क्या? दवा का नाम क्या था बेटा? दवा का नाम क्या था? तो दवा का नाम था माइक्रोबेरियम ट्यूबरक्लोसिस। क्या नाम था बेटा? माइक्रो, मैं लिख दे रहा हूं यहां पर, ठीक है, माइक्रो बेरियम ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, ये दवा का नाम था। तो टीबी की दवा किसने दी बेटा? रॉबर्ट कोच ने। लैनिस्टर पता ही है आपको, कार्ल रक्त समूह की खोज की थी इन्होंने। चलिए नोट करिए, नोट करिए, एक टीबी बेटा ध्यान रखना, ट्यूबरक्लोसिस काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्षय रोग भी बोलते हैं, तब हो सकते हैं। दवा का नाम क्या था? माइक्रोबेरियम ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। दवा बनाई थी किसने? रॉबर्ट कोच ने। चलो आगे बढ़े, चलो अगला क्वेश्चन देखो बेटा। अगला क्वेश्चन कह रहा है प्रसिद्ध big bang theory, big bang theory भैया किसने दी, किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है, किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? चलो ऑप्शन चार दे रखे हैं, जीनोम प्रभाव, डॉपलर प्रभाव, डी ब्रॉगली प्रमेय और ऊष्मागतिकीय सिद्धांत। ध्यान रखना बेटा डॉपलर प्रभाव। इसका आंसर क्या आएगा बेटा? डॉपलर प्रभाव। प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी क्या थी? डॉपलर प्रभाव थी। अच्छा, डॉपलर प्रभाव क्या होता है? डॉपलर प्रभाव होता है कि यदि कोई स्रोत जिससे साउंड निकल रही है और जो श्रोता जो हमारे सुनने वाले यानी कहीं से लाइट आ रही, साउंड आ रही है और हमारे कान तो साउंड पहुंच रही है, तो कभी-कभी क्या होता है जो साउंड की वेव होती है ना बेटा, वो ओरिजिनल वेव से कमियां ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, कभी-कभी बोलता है तो हमें आवाज़ या तो धीमी सुनाई देती है या हमें ज़्यादा सुनाई देती है। इसी को तो बोलते हैं हम डॉपलर इफेक्ट। इसी को क्या बोलते हैं बेटा? डॉपलर इफेक्ट। यानी बिग बैंग थ्योरी किससे संबंधित है बेटा? डॉपलर इफेक्ट से। ठीक है, नोट करिए बेटा, नोट करिए। चलो आगे बढ़ें, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? टाइम एपी अधिक कह रहे हैं, क्या कह रहे हो बेटा, समझ में नहीं आ रहा। टाइम आप अधिक ले रहे हैं बेटा। पेपर में अभी क्या कर रहा हूं मैं आपको एक क्वेश्चन के तरीके से, अभी मैं क्या करूं आपको पांच मिनट पूरे क्वेश्चन करा के रख दूं, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग भी चलना है हमें कि उस क्वेश्चन में क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, सबको लेके चलते हैं। ठीक है, चलो अब आता है बेटा इनमें से सूक्ष्म कण कौन से थे, सूक्ष्म तत्व कौन से हैं? सूक्ष्म यानी छोटे से, छोटे कौन से बेटा? छोटे हमारे ऑक्सीजन, हाइड्रोजन। कौन से है बेटा? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन यानी कि H two, H two hydrogen. ठीक है, बात समझ में आई। परमाणु क्रमांक एक, परमाणु क्रमांक कितना होता है हाइड्रोजन का? अगर इसका एटॉमिक नंबर की बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है बेटा? एक होता है एटॉमिक नंबर। बात समझ में आ रही है? चलिए नोट करिए। ये बेटा तीनों चारों जो है ना, ये हमारी गैसेस हैं। ये क्या है हमारी गैसेस। ऑक्सीजन को रिप्रेजेंट करते हैं बेटा O2 से, नाइट्रोजन को N2 से, क्लोरीन को Cl2 को। ठीक है, ये बेटा सारे के सारे डाई एटॉमिक हुए। क्या है ये चारों के चारों? ये बेटा डाई एटॉमिक है। क्या है बेटा? डाई एटॉमिक, यानी कि दो एटम मिलकर बने हुए हैं, ध्यान रखना। चलिए नोट करें, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर, भारत, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है बेटा? अप्सरा। किस नाम से जाना जाता है? अप्सरा। कहां पर है बेटा? ये इसको बोला गया था कहां पर? ट्रॉम्बे। कहां पर बेटा? ट्रॉम्बे, ट्रॉम्बे में, ट्रॉम्बे, ट्रॉम्बे जगह का नाम है। किस संस्थान में बेटा? भाभा अनुसंधान केंद्र। कहां पर? भाभा अनुसंधान केंद्र। कहां पर बेटा? भाभा अनुसंधान केंद्र पर। ठीक है, कब खोला था? कब खोला था बेटा? चार अगस्त उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ छप्पन, चार अगस्त उन्नीस सौ छप्पन को। ठीक है, चार अगस्त उन्नीस सौ छप्पन को। नोट करते चलो, नोट करते चलो, एक एक चीज क्लियर करेंगे यहां पर।
चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण किसने किया था? देखो बेटा, इलेक्ट्रॉन के जो आवेश का निर्धारण है वो किसने किया था? वो किया था हमारा मिलिकॉन ने। किसने किया था बेटा? मिलिकॉन ने। चलो अगर बात करें इलेक्ट्रॉन के आवेश के बारे में, तो इलेक्ट्रॉन को जो आवेश होता है वो कितना होता है बेटा? पहली बात तो इसमें निगेटिव चार्ज होता है, यानी ऋण आवेश होता है। और कितना होता है? तो होता है बेटा 1.6 पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। कितना होता है? 1.6 पॉइंट सिक्स इंटू माइनस टेन की पावर नाइन माइनस नाइनटीन कूलाम। ठीक है, अगर प्रोटॉन पर चार्ज पूछते हैं, किस पर पूछते हैं बेटा? प्रोटॉन पर चार्ज पूछते हैं, तो ध्यान रखना इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव होता है तो प्रोटॉन पर वही चार्ज कैसा हो जाता है बेटा? पॉजिटिव। लेकिन चार्ज बराबर होता है, चार्ज उतना ही बराबर होता है, इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव और प्रोटॉन पर पॉजिटिव। बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण। ठीक है, परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण क्या होता है बेटा? तीन आपको पढ़ा है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। सबसे हल्का कण की बात कर दूं तो सबका हल्का हल्का कण क्या हो जाएगा बेटा? इलेक्ट्रॉन। बहुत ही लाइट होता है, बहुत ही लाइट होता है हमारा इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अब इलेक्ट्रॉन बेटा होता कहाँ है? इलेक्ट्रॉन होता कहाँ है? तो ये कक्षा में घूमता है, ये कक्षा में होता है। कहाँ होता है? कक्षा में। ठीक है, और अगर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की बात करें, अगर प्रोटॉन न्यूट्रॉन कहाँ होते हैं बेटा? तो ये नाभिक के अंदर होते हैं। ये कहाँ होते हैं? ये नाभिक के अंदर होते हैं। कक्षा में क्या होते हैं हमारे? इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अच्छा, इलेक्ट्रॉन का जब आप बता सकते हैं हल्का है, यानी इसका भार कितना होगा, इसका द्रव्यमान कितना होगा बेटा? इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है, मास कितना होता है बेटा? 9.1 पॉइंट वन इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन किलोग्राम। कितना? 9.1 पॉइंट वन माइनस टेन की पावर माइनस थर्टी वन किलोग्राम इसका द्रव्यमान होता है और ये सबसे हल्का होता है। हो गया, आगे बढ़े, नोट करें, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस, लकड़ी की आयु ज्ञात करने के लिए सहायक है। बेटा लकड़ी की आयु जो ज्ञात करने में, ये लकड़ी कितनी पुरानी है, इसका उपयोग करते हैं बेटा कार्बन 14 विधि, कार्बन 14 विधि, कार्बन 14 विधि का इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, कार्बनिक 14 विधि का बेटा इस्तेमाल किसमें करते हैं? कार्बनिक यौगिक में। किसमें? जो कार्बनिक यौगिक होते हैं ना, कार्बनिक यौगिक, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, इनकी आयु ज्ञात करने में हम लोग कार्बन 14 का विधि का उपयोग करते हैं। जैसे, जैसे बेटा पेड़, पेड़, पेड़ की आयु निकालना हो, ठीक है, कोई जंतु है, कोई मरा डला है, ठीक है, जंतु है, कोई मृत्यु हो गई, उसके अवशेष बचे हैं, उसकी आयु पता करनी है, तो हम बेटा किसका इस्तेमाल कर सकते हैं? उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं कार्बन 14 विधि का। हो गया, नोट करें, आगे बढ़ेंगे। ठीक हो गया पूरे, ठीक, तीस क्वेश्चन पूरे आपके हो चुके हैं।
ठीक है। तो बच्चों ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, इन क्वेश्चनों को बार-बार लगाना है। इन क्वेश्चनों को जितना आप पढ़ेंगे, जितना इनको बोलेंगे, रिवाइज करेंगे, ये क्वेश्चन उतनी ही जल्दी आपके समझ में आएंगे, ठीक है। और जितना मैंने आपको ब्रीफली डिस्क्रिप्शन किया है, उन जो मैंने आपको ब्रीफ बताया है ना, उसको भी आप नोट करते चलना, क्योंकि हो सकता है कहीं ना कहीं किसी ना किसी शिफ्ट में वो क्वेश्चन इस टाइप से पूछ सकते हैं, ठीक है। भले ही टाइम लेंथी लगा हो, लेकिन हमने क्या किया है, पूरी क्लास को एक, पूरे सेट को एक क्लास के माध्यम से हमने डिस्क्राइब किया, ठीक है। यानी कि पूरी हमने सेट को, पूरे जो क्वेश्चन हमने तीस लगे हैं, इन तीस क्वेश्चनों की मदद से आपके कम से कम सौ क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चन तैयार हो चुके होंगे, ठीक है। तो यही यही आशा से क्या करना है आपको, इस वीडियो को देखना है, ज़्यादा से ज़्यादा बेटा शेयर करना है, वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करना है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर कल फिर नए सेशन के साथ, नए वीडियोज़ के साथ, नए सेट पेपर तीस क्वेश्चन के साथ, जो आपको आपकी मंजिल तक, आपकी सफलता तक पहुँचाने में सफल होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, शुभ रात्रि।